दोस्तों, आज की वीडियो रहने वाली है कि बेस्ट false ceiling कौन सी है आपके घर के लिए, और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि आपका एक रूम है जहां आपका कितना भी एरिया है उसकी false ceiling करने में आपका टोटल खर्चा कितना आएगा, कौन सा ब्रांड आपके लिए अच्छा हो सकता है कि उसकी क्वालिटी भी अच्छी हो, लाइफ भी काफी ज्यादा अच्छी हो, और भी काफी चीजें मैटर करती हैं false ceiling करवाने से पहले। पीवीसी की false ceiling की बात करें अगर हम, तो दो मटेरियल यूज किए जाते हैं। एक आ गया ट्रेडिशनल, सामने आप देख रहे हो ये ट्रेडिशनल है, हर जगह यूज किया जा रहा है। दूसरा मैंने एक रिसर्च की क्योंकि मेरे को काफी खामियां ट्रेडिशनल में दिखी, तो उसकी भरपाई के लिए एक मटेरियल मैंने ढूंढा। काफी रिसर्च के बाद गूगल पे देखा, यूट्यूब पे देखा, तो एक मटेरियल मेरे सामने आया है, न्यू आइटम है, फॉरेन की है, तो वॉक्स करके कंपनी है, उनकी जो false ceiling है, पीवीसी false ceiling है, वो काफी अच्छी लगी। तो ट्रेडिशनल की तरफ मैं मोस्टली नहीं जाता था, मेरा कभी भी कोई मेरे से पूछता था पी पीवी जो false ceiling का ऑप्शन बताओ हमें, तो मैं पीओपी का देता था, जिप्सम देता था। पीवीसी के लिए इसलिए नहीं कहता था क्योंकि जॉइंट्स दिखते थे और मेरे को कुछ अच्छा पैटर्न मेरे को इतना पसंद नहीं आता था। लेकिन जब ये बॉक्स की देखी, क्योंकि ये वुडन लुक दे रही थी और कोई आइडिया नहीं लगा सकता है कि ये पीवीसी है, तो उससे मेरे को आइडिया आया। देखो, हम ट्रेडिशनल ऐसे ऑप्शन आपके पास काफी होते हैं, पीओपी, जिप्सम, इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो, लेकिन इनमें दिक्कत क्या रहती है, डैम्पनेस रहती है, इनकी लाइफ कम है और फायर रेसिस्टेंट ये नहीं है, मेंटेनेंस बहुत ज्यादा है, पेंट वगैरह करना पड़ता है थोड़े थोड़े टाइम बाद। तो जब इसके बारे में मैंने पता किया, इनकी वेबसाइट पे मैं गया वॉक्स की, तो मैंने मटेरियल मंगवाया, सैंपल मंगवाया इनका कि कैसा प्रोडक्ट है। तो इन्होंने मेंशन किया था कि ये वाटर रेसिस्टेंट है, ठीक है। दूसरा इन्होंने किया था कि ये फायर टेस्ट, मतलब फायर रेजिस्टेंट है, इतनी जल्दी फायर नहीं पकड़ती, ठीक है। और तीसरा था स्किन टेस्ट। तो ये सब चीजें चेक करनी पड़ेगी हमें, तो प्रैक्टिकली पहले टेस्ट कर लेते हैं, फिर उसके बाद में इसका खर्चा कितना पड़ेगा और क्या-क्या चीजें हैं, खासियत क्या है, नुकसान क्या है, वो सब चीजें आगे बताता हूं आपको। पहली तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो वॉक्स को अलग बनाती है कि ये थ्रू आउट ये सेम है, मतलब इसमें कोई फिल्म नहीं चढ़ी है, एक जैसी है थ्रू आउट ये, और ये नेचुरल लुक आपको देती है। लेकिन हम ट्रेडिशनल की बात करें, इसमें अगर हम देखें तो इसमें जो भी आपको नया पैटर्न दिखेगा वो उसके ऊपर फिल्म चढ़ी होगी। लेकिन वॉक्स का ये चीज देखा हमने कि अगर आपने इसकी false ceiling करवाई है तो कुछ हद तक लोग ये सोचेंगे कि ये वुडन होगी, गारंटी। जिनको नहीं पता होगा वो सोचेंगे पक्का ये वुडन जो लकड़ी की आती है। तो लकड़ी की लगाने में थोड़ी दिक्कत तो रहती है, अगर लकड़ी की भी बहुत अच्छी लगती है, अपनी उसकी अपनी लुक है, लेकिन लकड़ी में एक है, एक तो फेक लकड़ी आपको मिल जाएगी, आगे बात दूसरा इन्वायरमेंट को काफी खराब चीज वो लग रही है, तो उसका ये अल्टरनेट है और सबसे अच्छा अल्टरनेट मेरे ख्याल में ये है। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमें अपने रूम में, अपने घर में लगवानी होगी तो अप्रॉक्स कितना खर्चा पड़ेगा। तो अप्रॉक्स इसका खर्चा पड़ जाता है आपको, अगर एग्जांपल लेते हैं 10 बाय 10 का रूम है हमारा, और अप्रॉक्स मैं पकड़ता हूं 230 से 250 रुपए पर स्क्वायर फीट हमें जब पड़ी थी, हमने जब फिक्स करवाया था इसको, तो पकड़ के चलते हैं कुछ हमें आ, इसका जो खर्चा पड़ेगा वो पड़ेगा तेईस हजार रुपए पर रूम। अगर 10 बाई 10 का false ceiling आपको करवानी है तेईस हजार रुपया। और देखो, आपको भी ठेकेदार कॉन्ट्रैक्टर बेवकूफ बना सकता है अगर आपको पीओपी की जो false ceiling हम लोग करवाते हैं उसका मटेरियल का नॉलेज नहीं है। आप सब हम तो क्या देखते हैं, डायरेक्ट देखते हैं कि रेट क्या हमें दे रहा है, हम उससे तोल माप करते हैं कि हमें एक सौ बीस रुपया नहीं सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में करके दे दो। जहां वो 130 बोलते हैं हम 120 बोलते हैं, 115, रेट के पीछे पड़े रहते हैं और आगे का ध्यान होता ही नहीं है क्योंकि मटेरियल वही यूज करने वाला है। अगर आप उसको सौ रुपये रेट बोलोगे वो उसी हिसाब से मटेरियल लगाने वाला है, अगर आप 120 बोलोगे क्या पता वो उसी हिसाब से सौ रुपये का मटेरियल लगाएगा। कि कौन सी कंपनी का मटेरियल अगर यूज करोगे तो आपकी जो false ceiling होगी उसमें क्रैक्स नहीं आएंगे, एक प्रॉपर लुक मिलेगी और लाइफ जो बोली जाती है 15 से 20 साल, वो 15 से 20 साल होगी, नहीं तो 5 से 10 साल में क्रैक्स आना शुरू हो जाएंगे, कहीं से झुक जाएगी और निकलने के चांसेस भी हो जाते हैं। ठीक है, ये चीज ध्यान देना। तो सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है, जब भी रेट करना है आपको, आपने उसने, क्योंकि अगर मैं रेट की बात करूं, इस समय जो false ceiling का रेट चल रहा है एरिया के हिसाब से, जो हमारा छत रहता है, अगर 10 बाई 10 का आ, हमारा रूम है तो हमारा रेट 120 से 150 रुपये पर स्क्वायर फीट चल रहा है। तो बारह हज़ार रुपये अगर 10 बाई 10 का कमरा है, बारह हज़ार रुपये में वो आपको false ceiling का जो भी आपको डिजाइन करना है वो करके चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जब भी आपको रेट करना है, जैसे मैंने कहा आपको मटेरियल का भी पूछना है कि कौन सी कंपनी के चैनल यूज करने जा रहे हो, कौन सी कंपनी की पीओपी यूज करने जा रहे हो, तो आज मैं बताऊंगा कौन सा करना है आपको। सबसे पहली चीज ध्यान रखना, जितना भी हो जाए लोकल जो एरिया का मटेरियल होता है वो यूज मत करने दो। यूज करना है अगर तो आपको उसको नॉलेज होना चाहिए कि वो कितने एमएम का सेक्शन है, चैनल है भले, एल पट्टी है, जहां फास्टनर है, कोई भी है, तो आपको अगर उसका स्पेसिफिकेशन नहीं पता ना कि वो आईएसआई मार्क है भी है उसमें नहीं, गवर्नमेंट ने ऑथोराइज किया कि नहीं है, क्योंकि उसमें क्या होता है वो वेट के हिसाब से लाते हैं। उनका क्या होता है कि पंद्रह से अठारह केजी का बंडल भी आता है, दस से बारह केजी का भी बंडल आता है। उनको इतना नॉलेज नहीं है कि ग्रेड क्या है, आईएस मार्क क्या है। उनको ये होता है कि अगर उसने सौ रुपया रेट किया है तो हमें साठ से सत्तर रुपये लगाने हैं, साठ से सत्तर भी नहीं, पचास रुपए पर स्क्वायर फीट लगाना, पचास रुपए अपने बचाने। तो उस चक्कर में वो दस से बारह केजी वाला बंडल उठा लेते हैं। जाली जो इतनी पतली सी ले आती हैं कि आप देखना कभी भी आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी false ceiling अच्छे से हो रही है नहीं हो रही है, कि आ, क्योंकि टाइम लगता है false ceiling करने में, वो जाली बांध देते हैं। जब वो जाली बांध देते हैं, थोड़ी बहुत अगर पुट्टी उस पर पीओपी उस पर लग गई तो एक दो दिन बाद ना अगर उसमें क्रोजन लग गई, समझ जाओ कि अगर अभी से मतलब एक दो दिन में क्रोजन लग गई तो एक दो साल में अंदर बचेगा कुछ नहीं बचेगा और धीरे धीरे ऊपर से छूटता जाएगा। और छूटेगा ये नहीं है कि आपके सर पे एकदम से गिर जाएगा, धीरे धीरे क्रैक्स शुरू हो जाते हैं और 10 से 12 साल में पूरा ऊपर गिरने के चांसेस भी हो जाते हैं। ऐसा भी काफी जगह देखा गया। तो ये चीज ध्यान रखना। अभी मैं पहले आपको ब्रांड बताता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं कहां वो आपको फंसाते हैं। ब्रांड अगर मैं देखो, हर मटेरियल का आपको ब्रांड देखना पड़ेगा। सबसे पहले जो चैनल हमारा फ्रेम बनता है पूरा, जो चैनल वगैरह यूज किए जाते हैं उन पे ये, ये विश्वास मत करो कि हमने 18 केजी का बंडल आया है, 20 केजी वाला बंडल आया है। आपको सीधा ब्रांड देखना है, नाम देखना है कि कंपनी, क्योंकि कंपनी का माल जो होगा उस पर आईएस मार्क भी होगा और कंपनी का नाम भी होगा। ये चीज ध्यान रखना। जब भी आपको चैनल सेक्शन लेनी है, जीपी रॉक सबसे बेस्ट कंपनी मैं बोलूंगा। अगर जीपी रॉक का आपके एरिया में मिलता है मटेरियल तो उसको बोलो, भले वो दस रुपए ज्यादा ले आपसे, आपको जीपी रॉक का मटेरियल ही लगाना है। फिर जीपी स्टील हो गया, नोट करते जाओ जो मैं नाम बोल रहा हूं, GP rock, GP steel, Jindal का, आर्मस्ट्रॉन्ग का, जो जिप्सो ओमान रहता है, जिप कोर रहता है, ये पांच छह कंपनी है। और त्रिमूर्ति, मतलब आजकल त्रिमूर्ति का बहुत ज्यादा माल मिलने लग पड़ा है। पहले पहले क्या होता था कि बोलते हैं कि जीपी रॉक का मटेरियल नहीं मिल रहा, जिंदल का नहीं मिल रहा, आर्मस्ट्रॉन्ग का नहीं मिल रहा, साइड साइड के एरिया में नहीं मिलता है। लेकिन त्रिमूर्ति का और जीपी रॉक का मटेरियल ऑल इंडिया अभी मिलना स्टार्ट हो गया। उसको बोलो मेरे को यही दो कंपनी का, जहां कोई भी जो नाम लिए मैंने इन कंपनी का मिल जाता है तो यही मा, माल लगाना है। भले उसमें उसमें भी देखो ये नहीं होता कि उसमें बहुत ही महंगा माल है तो जो ठेकेदार होगा उसको कुछ नहीं बचेगा। इसमें भी वैरायटीज होती हैं, इसमें भी एक लो, थोड़ा लो होगा, मीडियम होगा, हाई वैरायटी होगा। तो आप लो वाला भी लगाओगे ना, वो जो लोकल चैनल आते हैं उनसे अच्छा होगा। लोकल चैनल सब नहीं खराब है, लेकिन मोस्टली मैंने देखा है जो लोकल चैनल है वो पतले बनाए जाते हैं। उनकी कंपनी वालों की गलती नहीं है, कंपनी वाले अपने हिसाब से बना रहे हैं कि जिसको ऐसे और यूज के लिए चाहिए थोड़े बहुत टाइम के लिए ले लो। लेकिन आपसे ये जो कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार रहते हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार, वो आपसे रेट ले लेंगे 130, 140, 150 रुपए पर स्क्वायर फीट, लेकिन वो वो थोड़ी कम क्वालिटी का लगा देंगे। आप क्या करते हो, 120 रुपये वो बोल रहा है तो आप बोलते हो नहीं थोड़ा कम कर दो, तो वो मटेरियल की क्वालिटी कम कर देता है। तो जहां आप 120, 130 रुपए पर स्क्वायर फीट लगा रहे हो, 10-20 रुपए और लगा लो, 10 से बारह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्चा लगेगा, लेकिन क्वालिटी के साथ काम होगा और 15 से 20 साल वो चलेगा। ये ये हो गई चैनल सेक्शन के नाम। फिर जो पीओपी उसमें यूज की जाती है, पीओपी भी बहुत मैटर करती है। अगर पीओपी अच्छे से नहीं लगाई हो, मतलब अच्छी क्वालिटी की, उसमें क्रैक्स आ जाते हैं और वो डल सी दिखती है। भले उस पर आप प्राइमर भी मार लो, पुट्टी मार दो, वो डल सी दिखेगी, थोड़ा काला काला कलर देगी। तो आपको त्रिमूर्ति की त्रिमूर्ति की पुट्टी मिल जाएगी। त्रिमूर्ति की पुट्टी दो तीन किस्म की आती है, अच्छी, बहुत अच्छी भी आती है, अच्छी भी आती है और थोड़ी कम भी आती है। तो त्रिमूर्ति की कोई भी मिलती है वो लगा दो। जय दुर्गा की मिलती है, जीपी रॉक की मिलती है, ब्राइट इंटीरियर की, जेके लक्ष्मी की, जो जिप्सोना की, तो किसी भी कंपनी की मिलती है, जो नाम ले रहा हूं इन कंपनी से लगाओ। लोकल में मेरे को पता क्या लगता है, लोकल जो मटेरियल लगता है, एक तो वो सेटिंग एकदम से दे देता है, इनको क्या चाहिए होता है, जल्दी जल्दी सेटिंग हो, जल्दी जल्दी काम होता है, और जैसे सेटिंग हो जाएगा वो क्रैक्स क्रिएट कर देता है। वो क्रैक्स हेयर लाइन क्रैक्स होते हैं, एक दो साल में नहीं दिखते हैं, धीरे धीरे वो बढ़ते जाते हैं। ये चीज़ भी ध्यान रखना। और फिर हम बात करें जब मेन जो होती है फ्रेमिंग बनानी है हमें, जो जाली यूज़ की जाती है, जिसको रैबिट जाली, मुर्गा जाली बोला जाता है। आपने काफ़ी जगह देखा होगा जो जाली यूज़ करते हैं उनके जो वो होती है, जगह होती है वो काफ़ी दूर, मतलब हम एग्जांपल लेते हैं एक इंच में अगर तीन से चार सुराख हैं, एक इंच में तीन से चार सुराख, तो ठीक है, वो अच्छी जाली है, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। अगर एक इंच में पाँच सुराख हैं तो दिक्कत आ सकती है और इनको वेट के हिसाब से मिलती है। तो इसमें आपको क्वालिटी देखनी पड़ेगी कि अच्छी है, तो इसमें क्वालिटी आपको ऐसे नहीं पता चलेगी। इसमें क्वालिटी फिर से आपको कैसे पता चलेगी? ब्रांड की हेल्प से। तो अगर त्रिमूर्ति, जीपी रॉक, आर्मस्ट्रॉन्ग, इनकी जाली अगर मिलती है तो इनकी जाली लगवाओ। उसमें होता क्या है, क्रोजन नहीं लगता है जल्दी। अगर क्रोजन जल्दी लग गया, जितनी जल्दी वो सड़ जाएगी अंदर से, उतनी जल्दी गिरने के, क्रैक आने के चांसेस हो जाते हैं। तो जाली अगर आपकी अच्छी होगी तो वो टिका रहेगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होता है फास्टनर। जब आपकी ये फ्रेमिंग की जाती होती है, पहले फास्टनर मारे जाते हैं। तो फास्टनर जो रहते हैं छः एम एम, मतलब लोग छः एम एम का, कुछ कॉन्ट्रैक्टर छः एम एम का मार देते हैं, लेकिन आठ से बारह एम एम का फास्टनर मरवाओ। आठ एम एम से कम का फास्टनर अगर लगवाते हो तो वो भी खराब है। और कंपनी कौन सी है? Armstrong, GP rock, Jindal, GP core, gyps Oman. तो ये कंपनीज हैं जिनके फास्टनर जो ड्राई स्क्रू रहते हैं, वो ब्लैक स्क्रू लगवाना, वो भी अच्छी कंपनी के, लोकल कंपनी के भी आते हैं, वो स्क्रू भी थोड़े टाइम बाद क्रोजन पकड़ लेते हैं। मेन कहानी होती है यहाँ क्रोजन की, क्योंकि इस पे डायरेक्ट गीला माल लग रहा है, ठीक है। और आपका छत भी अगर लीकेज होगा, देखो ये कई आप देखोगे कि लोकल कंपनी का माल लगा के भी कई कई जो false ceiling होती है दस से पंद्रह साल निकाल देती हैं। वो कैसे निकाल देती हैं कि आपका जो छत होता है वो डैम्पनेस नहीं लेता, मतलब सीलन नहीं लेता। जिनके साथ सीलन वगैरह लेते होंगे ना, तो वो लोकल माल लगाएंगे तो, तो उनकी false ceiling गारंटी गिरेगी ही गिरेगी। लेकिन अच्छी क्वालिटी का अगर माल लगाते हो तो उसमें अगर थोड़ा बहुत सीलन भी आती है तो वो टिके रहते हैं, इतनी जल्दी गिरते नहीं है, याद रखना। और जब भी आप जो false ceiling करवा रहे हो, जो आपकी पीओपी की जाएगी, वो पीओपी इस तरीके से करना कि वो 10 से 12 एम एम थिकनेस उसकी होनी चाहिए। ये थोड़ा थोड़ा लेप चढ़ाते हैं कि इनकी पीओपी कम लगे, और इस चक्कर में यहाँ पैसे कहाँ बचते हैं, थिकनेस कम कर देते हैं। तो 10 से 12 एम एम अगर थिकनेस नहीं होगी तो क्रैक्स आएंगे ही आएंगे, ये तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। तो मेन चीज़ आज का वीडियो का आपको समझने वाला ये है कि जब भी आपको पीओपी की false ceiling करवानी है, प्राइस दस रुपये ज़्यादा दे दो, मतलब 130 140 रुपये पर स्क्वायर फीट दे दो, 50 भी दे दो, लेकिन उसको मेंशन कर दो कि मैं GP rock, GP steel, Jindal, Armstrong या इन कंपनीज का, त्रिमूर्ति का मटेरियल लगाऊंगा। कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आप लोकल कंपनी का मटेरियल लगवाइए, लेकिन लोकल कंपनी में एक चीज़ देखना, आईएसआई मार्क होना चाहिए, प्रॉपर उसकी स्पेसिफिकेशंस होनी चाहिए, और जो चैनल वगैरह हो उसका वेट होना चाहिए। जितना ज़्यादा वेट होगा चैनल का, मतलब एक जो चैनल आता है ना 800 ग्राम अगर वेट दिख रहा है ना, वो अच्छी क्वालिटी का, मतलब जितना ज़्यादा वेट होगा मटेरियल का उतनी ज़्यादा क्वालिटी की गारंटी हो जाती है कि इसमें अच्छे से यूज़ किया गया। तो ये चीज़ होती है। तो अगर इस तरीके से आप ब्रांड वगैरह देख के लगाओगे तो पैसे भी आपके जो इन्वेस्ट कर रहे हो वो सेफ रहेंगे।